व्रिश्चिक राशिवालों की घड़ी समाप्थ हो चुकी है दोस्तों, अब आपके आंगन में कल्युक की सबसे बड़ी खुश खबरी आने वाली है अब आप सभी का घर और परिवार खुशियों से जगमगा उठेगा अब एक बार फिर से आप सभी का जीवन घोड़े से तेज दोड़ने वाली है दोस्तों हम ये बात अच्छी तरह से जानते हैं आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना किया बहुत ज्यादा तकलीफ बहुत ज्यादा दुख दर्द आपके ही नसीब में आया है दोस्तों लेकिन एक बात तो होना ही था कि आपके करमों का सही फल आपको मिलना ही था और दोस्तों भगवान के घर भले ही थोड़ा सा देर होता है लेकिन अंधेर नहीं होता है और अब आप अपनी आँखों से खुशियों को देख कर खुशी के आंसू रोक नहीं पाओगे जी हाँ दोस्तों भगवान ने अब आपका नसीब का द्वार खोल दिया है आज शाम के पांच चालीस के उपरांत आप सभी का जीवन पहले से हजार गुना ज्यादा बेहतर हो जाएगा बस हम आपसे बिछड़ना निवेदन करते हैं कि दोस्तों फॉन सौ साल की बात ऐसा मौका आपसे भी के जीवन काल में आया है ऐसा शुभ योग का निर्मान आपकी कुंडली में हुआ है तो इस मौके को हाथ से जाने बिलकुल भी मदद दीजिए और इस वीडियो को आज शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा जो भी प्यार भक्त इस वीडियो को अंत तक देखिएगा उसका जीवन बदलने से इस दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकता नहीं कोई कितना भी जोर लगा ले लेकिन कोई आपको हर नहीं सकता अब आप हर जगह सफलता के जंडा करेंगे हर जगह आपका ही नाम गूंजने वाला है जी हाँ दोस्तों इसलिए दोस्तों एक बार पुनह आप सभी से निवेदन करते हैं वीडियो को अंत तक देखियेगा वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के जितने भी सच्चे भक्त हैं यसो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजियेगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हरदय भाव से जैये माता दी का नारा तीन बार लिख दीजिएगा दोस्तों माता रानी का आशीरवाद आपको तुरंत प्राप्त होकर यो शुरू करने से पहले हम एक महत्वपून बात आप सभी से कहना चाहते कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं बहुत चानबीन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है और दोस्तों इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं बस हम इतना चाहते कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल से जोड़ जाएं जिनमें आपको RS1 भी नहीं लगेगा बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़ कर प्रार्थना है निवेदन है तो हमारा भावना को जरूर समझ लेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आप और रंक से राजा बनने वाले हैं लेकिन इसके बीच में जो रुकावटें हैं उन रुकावट को भी आपको समझना बहुत आवश्यक है और उन रुकावटों के समाधान भी आपको जानना बेहद आवश्यक है दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपने अपने जीवन काल में सुख का कोई फल अब तक नहीं देखा दोस्तों जो पैसा कमाते हैं इधर से आता है और उधर चला जाता है तो थोड़ी बहुत आप मदद कर दो तुझसे ज्यादा लंबे समय तक संभाल नहीं पाते हैं किसी ना किसी बहाने या कारण से बचाती आपकी समाप्त हो जाती है दोस्तों अभी तक आपके जीवन में एक परेशानी खत्म नहीं होती थी तू तो कोई नई परेशानी खड़ी हो जाती थी अभी तक आपके जीवन काल में कई समस्याएं आपको खीरे बैठी थी अपने जीवन काल में आप कभी दिल से खुशी नहीं हो पाए हैं साथ ही लोग भी आपको परेशान करते रहते हैं, आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है, जो बात आप कहना चाहते हैं, लोग उसकी खिल्ली उड़ा देते हैं, दोस्तों आपके जीवन काल में बहुत सारे ऐसे दिन आई हैं, जिनमें आप अपने आंसुओं को लेकर पैठे हैं, फिर भी आप अपने दिल का हाल नहीं बता पाए हैं, दोस्तों हम आपको बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें, ये वीडियो आपके जीवन काल की एक-एक परेशानी को जड़ से खत्म ना कर दे, तो फिर कहना दोस्तों आ आज के इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं, तो समाधान बताने वाले हैं, दोस्तों आप उन्हें बिलकुल ही ध्यान से सुनें, इसलिए आज की इस वीडियो को पूरा देखें, भूल कर भी इस एम इस ना करें, ये आपके जीवन का सवाल है, आपके जो परेशानिया कई वर्षों से चली आ रही हैं, उन सभी परेशानियों का समाधान हम आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, और दोस्त आपकी परेशानी सौ परसेंट समाप्थ हो जाएगी, जड से खत्म हो जाएगी, इस बात का हम आपसे दावा करते हैं, त दोस्तों याद रखें, जिनके साथ है माता दुरगा, उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है, तो आईए दोस्तों बात। जाते हैं, लेकिन दोस्तों ये तो बात है, दुश्मनों की जो बाहर की है, लेकिन उन दुश्मनों का क्या है, जो आपके अपने हैं, आपके घर में बैठे हैं, आपके नस्दीक बैठे हैं, जो आपको चैन से जीने नहीं देना चाहते हैं, जी हाँ, दोस्तों, आपको बहुत ही सगे हैं लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए मन में विश्व खोल कर बैठे हुए हैं। किसी के सामने आपने अपना रोना कभी नहीं रोया है लेकिन आप दूसरों को खुशी देने में विश्वास रखते हैं। लेकिन अंदर ही अंदर के लिए कितना पाल कर बैठे हैं। अपना कुछ करने का अपना कारोबार करने का आत्म निर्भर बनने का ख्याल रखती है। और सपने भी देखते हैं। इसी की वजह से आप कई ऐसे कारे करते भी रहते हैं जिनमें आपको परेशानियां भी हासिल होती है। लेकिन बहुत जल्द आपको बहुत बड़ी काम्याबी है भी हासिल होने जा रही है। जी हाँ, दोस्तों, दोस्तों, आपकी राशिके जातकों की एक बहुत बड़ी, खूबी ये है कि आप लोग किसी के सामने गिड़गिड़ाना नहीं, दूसरों के सामने भीख मांगना और खिड़की डालना आपको बिलकुल भी पसंद नहीं है। चाहे इसके बदले में आपको कितनी ही परेशानियों का सामना क्यों न करना पड़े। आप अभी सब सही ली थी, लेकिन अपनी आत्म सम्मान के साथ आप कभी भी समझोता नहीं करते हैं। दोस्तों आपकी राश के जातक जिस बात को अपने मन में ठान लेते हैं, उस बात को पूरा करके ही मानते हैं। आपकी राश के जातक कुछ जिद्धी स्वभाव के होते हैं और इसी जिसके चलते एक ना एक दिन बड़े लक्ष भी हासिल कर ही लेते हैं। आत्म निर्भर बन जाते हैं और दूसरों की दया पर नहीं पड़ते हैं। लेकिन सामने वाला आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं करता है। दोस्तों आप लोग समझदार होने के साथ साथ बड़े ही दयालु प्रवृत्ति के होते हैं। हमेशा दूसरों के भले के बारे में ही सोचते रहते हैं। अपना भला बाद में सोचते हैं। और आपके मन में एक विशेश बात ही चलती रहती है। जब भी आप अपने भले के बारे में सोचते हैं तो आपको लगता है कि आप स्वार्थी हो रहे हैं। लेकिन यह सही नहीं है। इस संसार में हमें अपने भले के बारे में सोचने का पूरा अधिकार है। दोस्तों आपके सामने यदि कोई बहुत परेशान है। बिचारे की हालत खराब है तो आप हर हाल में उसकी मदद करेंगे। आप बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे। फिर आप अपने बारे मे उसे खुश करने की उसके जीवन में खुशियां लाने की पूरी कोशिश करेंगे यह आपकी दयालुता का बहुत बड़ा प्रमान है और हम आपसे दावे के साथ कहते हैं दोस्तों की एक बार अपने मन में विचार करके देखिए आपने कई बार दूसरों की मदद उस हाल में की है जब आप बिल्कुल भी मदद करने की स्थिती में नहीं थे और उसके बाद फिर आप खुद बहुत परिशान हुए लेकिन फिर भी आपने दूसरों की मदद करने में पीछे नहीं हठे छोटे दोस्तों, यह सब अच्छी बात है, हम कह रहे हैं कि आप ऐसा करें, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है कि आपकी राश्य के जातक हमेशा दूसरों की मदद करने के चक्कर में अपना बहुत बड़ा नुकसान कर आते रहते हैं, अपने जीवन में कहीं पीछे चुट जाते हैं, दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं, इस चक्कर में आप कई चीजों से दूरी बना लेते हैं, या यू कहें कि सफलता से और पीछे चूट जाते हैं, दोस्तों, इन सब बातों में एक और बात बहुत खतरनाक है कि आपके भोलेपन का कई प्रफि लोग लाभ भी ले जाते हैं। जी हां। दोस्तों आपने यह महसूस किया होगा कि कई बार लोग बड़े ही चालाकी के साथ में बदमाशी के साथ आपकी भावनाओं का लाभ ले लेते हैं और बाद में आप ठगा हुआ सा महसूस करते हैं। तो अब आपको हम कि आपको सतर्क रहने की आवश्यक्ता है। यदि आपने अब सतर्कता नहीं अपनाई। अब आप अपने जीवन में बहुत बड़े गड़े में गिरने जा रहे हैं। जी हां दोस्तों अब आपको अपना भोलापन त्याग ना होगा। दुनिया इतनी सीधी सच्ची नही होने देंगे। अब आप दूसरों को किसी भी हाल में अपना यूज नहीं करने देंगे और दोस्तों हम आपसे कहते हैं कि आप सच्चे दिल से अपने हृदय पर हात रख कर बताइए। हम जो बातें आपको बता रहे हैं, क्या यह बातें आपके साथ नहीं हो रही हैं। य अब आपको ऐसे लोगों से दूरी बनानी है। इन लोगों को सबक सिखाना है और इन लोगों को वह करके दिखाना है जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था। मैं दोस्त उमरिया किंग जानिये कि अब आपका अच्छा समय आ चुका है। अब आपकी ग्रहों की चाल बहुत सुन्दर हो चुकी है और आपके अनुकूल हो चुकी है। जी हाँ, दोस्तों हैं, लेकिन इसके लिए आपको सावधान रहने की आवश्यक्ता है। वरना हर बार की तरह आप फिर से वही गलती तो हराएंगे और आप सफलता हासिल करने से फिर से छूट जाएंगे या कोई छोटी मोटी सफलता हासिल करने के बाद फिर से असफलता की और कदम बढ़ा देंगे। यहाँ दोस्टों दोस्टों आपका दिल बहुत बड़ा है हम जानते हैं ये बात तो जवाब कामयाब होना शुरू होंगे आपके जीवन में खुशहाली आएंगे दुकान से फिर से जुढने का प्रयास करेंगे जिन्होंने आपको धोखा दिया है जिन्होंने आपकी कदर नहीं कि आपका सम्मान नहीं किया, आपकी इज़त नहीं किया, ऐसे लोग भी आपसे फिर से जुड़ने का प्रयास करेंगे, आपसे माफी मांग लेंगे, आपसे प्रेम पूर्ण बरताव करेंगे, लेकिन वह सब नकली होगा, आपको याद रखना ह आपको उन्हें किसी भी हालत में माफ नहीं करना है, वरना आप फिर से मुसीबत में फंसी के तो दोस्तों, अब आपको बता देते हैं कि अब आपका मान सम्मान कब वापस आएगा, अब आपकी सफलता फिर से कैसे आपको प्राप्त होगी तो आपको बता दें कि इस देव न्याय के देवता कहते हैं, कर्म के देवता कहे जाते हैं और शनी देव की आपके उपर पूरी दृष्टी है। याद रखना दोस्तों, शनी देव न्याय के देवता है। जी हाँ दोस्तों हैं, जिन लोगों ने आपके साथ बुराईया की हैं, उन्हें एक-एक करके शनी देव स्वयम दंड देंगे, भी अपने कर्मों का फल खुद ही भागेंगे। दोस्तों याद रखना है कि आपको बदले में कुछ नहीं करना है। आपको किसी के खिलाफ अपने मन में कोई गलत विचार भी नहीं लाने हैं। आपकी अच्छाई, आपकी सफलता की सीड़ियां बनी। जी हाँ दोस्तों, जिस पर शनी देव कृपा करते हैं। यदि मन से सच्चा और अच्छा इंसान है, तो शनी देव खुल कर उस पर कृपा बरसाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हर एक सफलता दिलाते हैं आपकी हर छोटी से छोटी गतिविधी का बड़ा से बड़ा लाभ आपको मिलता है। इसके बाद आपको हमारे द्वारा बताई गई सावधानियों का विशेश खयाल रखना है। फिर आप देखेंगे कि आपके जीवन में एक नए चरण की शुरुआत होगी। उसके बाद आने वाले कुछ महीनों तक शनी देव की कृपा आपके उपर लगातार बनी रहेग फिर आप जो चाहे वह करें आपको भरपूर सफलताएं प्राप्त होंगे। लेकिन आपको बहुत सावधानी रखनी होंगी। दोस्तों आपको याद रखना है कि आपको किसी भी प्रकार का व्यसन नहीं पालना है। जीवन जी है तो शनिदेव आपकी उने कर्मों की जो आप अब तक करते चले आ रहे हैं। उनका ही कई गुना परिणाम आपको दिल पाएंगे। जी हाँ दोस्तों अब आपका समय आ चुका है। पद पढ़ने जा रहा है। अब आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। दोस्तों पूजा आराधना करते रहे। सनी देओल आपसे पसंद बने रहेंगे। अगर हो सके तो शनिवार के दिन शनी देव के मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक अवश्य जलाएं और छाया दान भी अवश्य करें। ग्यारा है बिलाओ शनिवार तक आपको यह गडरिया करनी है। आयादान अवश्य करें। ओम सम्शनिष चराय नमह इस मंत्र का जाप अवश्य करें। शनिवार के दिन ही आपको यह करना है और हो सके तो अपने घर के पूजा घर में सरसों के ठेल का एक दीपक शनी देव के नाम से चलाना शुरू कर दें। फिर आप देखें कि आपके जीवन में बड़े बड़े चमतकार घटित होने लगेंगे। फिर आप देखेंगे दोस्तों के आपके काम धंधे रोजगार में दिन, दूनी रात, चौगुनी, तरक्की होगी। नौकरी में भी आपको वि आपको कम करने में बिलकुल आलस नहीं दिखाना है। अगर मैं आपको अपनी सच्चे मन से करेंगे, तो आपको विशेश सफलताएं बहुत जल्दी जल्दी प्राप्त होंगी। आपके मार्ग में कई सफलता के मौके अब आपका इंतजार कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों हम आपको बता दें कि इस समय आपको महिलाओं का अपमान भूले से भी नहीं करना है। यदि आपका अपमान हो भी रहा है, तो आप से पहले लेकिन किसी महिला का पलट कर अपमान ना करें। हो सकता है कि वह आपकी परीक्षा हो, जो स्वयम शनिदेव ने आपके लिए नि किसी बड़ी निवेश में जाने से पहले किसी अनुभवी इंसान की सलाह की आवश्यक्ता रहेगी। बड़ी सोच समझ कर कोई बड़ा निवेश करें। हालांकि आ, नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी आपने यदि गलत निवेश किया, तो आपको नुकसान होने के कुछ अनोखे अवश्य दिखाई दे रहे हैं। समाप्त हो जाएंगे। Fried est to yourcome, उस तो यदि आपके प्रेम में किसी प्रकार की रुकावटें आ रही थी, तो अब आपका प्रेम सफल हो जाएगा। आपके प्रेम में जो रुकावट एक हीवे दूर हो जाएंगे और आपके प्रेम को उसकी मनजिल प्राप्थ हो जाएगी। दामपत्य जीवन में भी यदि कोई परेशानी थी, किसी प्रकार की चीज और खीचतान चल रही थी तो धीरे धीरे यह समाप्त होने लगेंगे और दामपत्य जीवन बहुत ही सुन्दर। फिर भी दोस्तों, हम आपको यह सलाह देंगे कि आपको अपने जीवन साथी के मन की बातों को भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ऐसे बरताव करना होगा। नहीं तो आप फिर से परेशान किये जाएंगे और जीवन का असली सुख यानी दामपत्य सुख से वंचित रह जाएंगे। दोस्तों आपको हनुमान चालीसा का पाठ नित्य करना चाहिए क्योंकि जो लोग हनुमान जी की पूजा आराधना करते हैं उन्हें सनी के किसी भी प्रकार के दोश नहीं लगते हैं और ना केवल सनी केवल के अन्य कई गाउं के दोस्त की उन्हें परेशान नहीं करते दोस्तों कुछ खास बात हैं, इसने आपको अपने ध्यान में जरूर रखना चाहिए, इससे शनीदेव बहुत प्रसन्न होते हैं, ध्यान से सुनिए, गाह गरीबों और जरूरत मंदों की मदद करने वालों पर शनीदेव की विशेश कृपा रहती है, अगर आप भी शनीदे से दान करते रहना चाहिए, शनीवार को किसी काले कुत्ते काली गाये को रोटी और काली चिडिया को दाना खिलाए, इससे शनीग्रह की क्रूर द्रिष्टी दूर होती है और बिगडे काम बनते हैं, शनीवार को चींटियों को आटा या मचलियों को दाना खिलाने से नौक उडद की दाल का दान करना उत्तम होता है लेकिन इस दिन इसे खरीदना अशुभ माना जाता है शनिवार के दिन कोईला खरीदना भी अच्छा नहीं माना जाता है शनिवार इस दिन धन उधार देने से भी बचना चाहिए नहीं तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार के दिन उधार दिया गया पैसा कभी वापस नहीं आता है बुजुर्गों असहाय और बड़ों का अनादर करने से भी शनिदेव नाराज होते हैं इन लोग में से किसी का भी अपमान करने से शनिदेव की क्रूर द्रिष्टी का सामना करना पड़ता है अगर आपने किसी व्यक्ति से आपने पैसे उधार लिये हैं और उसे जान बूज कर वापस नहीं कर रहे हैं तो आपको शनि का प्रकोप झेलना पड़ सकता है न्याय के देवता कभी जाने वाले शनिदेव सूरत से काले हैं और ज्योतिश के अनुसार उन्हें काला पूरा नीला जैसे डार्क रंग बहुत पसंद है शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए जात को शनिवार के दिन डार्क रंग के कपड़े पहनने चाहिए इसी के साथ ही दोस्तों आज का वीडियो साफ करते हैं यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो कोई प्यारा सा लाइक अवश्य करें और कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मान दुर्गे और जय शनिदेव अवश्य लिखें शनिदेव और माता दुर्गा की कृपा आपके उपर हमेशा बनी रहेगी मिलते हैं अगले ज्यान वर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद